हेलो डियर लर्नर्स, रोज की तरह आज एक नई शायरी के साथ शुरुआत करेंगे। अब से आप लोगों को जब भी शुरुआत करेंगे एक नए अंदाज में शुरुआत होगी आप लोगों की। आज शुरू करते हैं। कल हमने आप लोगों को लोग को जो कोई बोला था उसे ध्यान से सुना होगा और उसमें आप लोगों ने खोजा। आज हम आज हम बोल रहे हैं, जब दर्द की कोई दवा ही ना हो, जब दर्द की कोई दवा ही ना हो तो क्यों ना हम दर्द को ही दवा कहें। जब दर्द की कोई दवा ही ना हो, क्यों ना हम दर्द को ही दवा कहें। कतरे कतरे को तरसते हैं हम, तेरी दरिया दिली को क्या कहें हम। चलिए, आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है आपके चैनल ASEC ENGLISH पर। शुरू करते हैं आज ASEC Foundation Batch का। आपके ASEC Foundation Batch का कौन सा लेक्चर आ रहा है, दिख रहा होगा आप लोगों को, थर्ड लेक्चर है। कितने समय मिलेगा? एट पी एम आप लोगों को मिलता है, एवरी डे मिलता है। इसमें डिफरेंस बताएंगे किस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। अब बात बता रहे हैं इंग्लिश से, अब यही बार बार हमने इसीलिए कोई लिखा है कि इंग्लिश से डरना नहीं करना है, इंग्लिश को अब डरना नहीं, इंग्लिश से डर आप लोगों को भगाना है। अब वक्त बदलने का वक्त आ गया है। ये भी बहुत माइंड में, दिमाग में याद रख लेना कि आप कोई सा भी वक्त आपका चल रहा हो, कोई सा भी वक्त आपका चल रहा हो, माइंड में एक बात रखें अब कि मेरा वक्त बदलने का अब वक्त आ गया है। अब कोई भी आप काम कर रहे हैं उससे अब डरना नहीं, उस काम को क्या है करना है। डेली रात आठ बजे आप लोग उपस्थित हों, आपका अपना चैनल ASEC ENGLISH है, उस पर आप लोगों को उपस्थित होना है। डेली आप लोगों को रात को आठ बजे क्लास हम क्लास प्रोवाइड कराते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। देखिए पहले क्या करना है आप लोगों को, सबसे पहला काम है कि चैनल को Subscribe करना, Subscribe my youtube channel. जो भी लोग हैं, जो भी वीडियो देख, जिन्होंने अभी तक चैनल Subscribe नहीं किया है, उनका सबसे पहला काम है कि Subscribe करें, चैनल को Subscribe करें। चैनल कौन सा है? ASEC ENGLISH। ASEC ENGLISH आपका चैनल, इसमें फॉर लेटेस्ट इंग्लिश वीडियोज, जितनी भी लेटेस्ट इंग्लिश वीडियोज हो आप लोगों को सबको डेली हम प्रोवाइड कराते हैं। आपको क्या ज्वाइन करना है, ज्वाइन ऐसा है आपको ASEC ENGLISH। ASEC ENGLISH का मतलब है आप लोगों को फेसबुक में एक पेज मिलेगा ASEC ENGLISH का, सर्च करके उस पर लाइक करके जुड़ जाएं, ग्रुप मिलेगा, ट्विटर पर आप फॉलो कर सकते हैं, Telegram Channel बेहद इंपॉर्टेंट है। इसी पर जो कल क्लास ली थी उसकी PDF मिली होगी आप लोगों को। जो लोग जिससे जुड़े होंगे, जो लोग इससे जुड़े होंगे उन लोगों को इसकी PDF मिल चुकी है। और Instagram पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। Subscribe, चैनल को Subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें, आप लोगों की प्राथमिकता है। और लाइक शेयर Subscribe करना, आप लोग जो भी आप लोगों को अगर कंटेंट अच्छा लग रहा है तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। अपने दोस्तों को, जहां भी चाचा का लड़का, मामा का लड़का, फूफा का लड़का, बुआ का लड़का, जो भी हो, सबको Share करें, सब लोग देखें, सब लोग बैठे बैठे घर पर इंजॉय करें। यही तो हमारे डिजिटल इंडिया में यही तो फायदा है कि घर बैठे हम कोई भी चीज़ अब आसानी से सीख सकते हैं। आपको दिल्ली जैसे मुखर्जी नगर, कानपुर जैसे काकादेव शहर में आने की आवश्यकता नहीं है, यहीं से बेस्ट टीचरों से आप पढ़ सकते हैं। घर बैठे बेस्ट टीचरों से आप पढ़ाई करें। देखिए हमने एक यहाँ पर क्विट लिखा है, ये क्विट आप लोगों को डेली मिलेगा। इससे कुछ सीखने की डालिए कि Strength is life, ये क्विट लिख लो कॉपी पर, strength is life, weakness is death.
एक strength is life, strength is life और वीकनेस is death. अगर आप अपनी पावर, अपने अंदर अगर पावर को अपने भरते हैं तो आपकी लाइफ सुधर जाएगी। अगर आपने वीकनेस, अब देखिए यहाँ पर बच्चा बताइए कि वीकनेस क्या है, वीकनेस क्या है, नाउन है, नाउन है, इसका मतलब ये क्या है, सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट क्या बनेगा, नाउन बने, ये आपकी वर्ब हो गई है। अब डेथ क्या है बताएगा कोई, डेथ क्या है, लिंकिंग वर्ब है, ऑब्जेक्ट बन जाएगा तुम्हारा। अब देखिए ऑब्जेक्ट में क्या बनेगा, वीकनेस। देखिए जिस भी दुनिया के लास्ट के वर्ड में एन ई डबल एस, जिस भी वर्ड के लास्ट में लगा हुआ हो वो वर्ड दुनिया का क्या होता है, नाउन होता है। इसे काइंडनेस, वीकनेस, एडजेक्टिव में एन डबल एस लगाकर हम किसका निर्माण करते हैं, नाउन का निर्माण करते हैं। एक और क्वेश्चन लिखा है, इसकी हिंदी आप लोग निकालना कि क्या हमने लिखा है। यहाँ पर जो क्वेश्चन लिखा है आप लोगों को दिख रहा होगा, क्या दिख रहा है देखिए, समझने की कोशिश करें कि क्या क्वेश्चन लिखा है, समझने की कोशिश करें। लिखा है you can't blame, you can't, can not को हम कांट भी पढ़ सकते हैं, you can't blame gravity for falling in love with English, it's by Abhay Somvanshi. ध्यान रखना क्या हमने लिखा, इस क्वेश्चन को वेरी इंपॉर्टेंट है, इसको कॉपी में नोट डाउन करें इन दोनों को, अब डेली इनको पढ़ें। जब भी उठें एक बात ध्यान रखना, सबसे पहला पॉइंट है कि डरना नहीं करना है। दूसरा पॉइंट आप लोगों को कहना है कि अब वक्त बदलने का वक्त आ गया है। आप अपने जीवन में रखें कि strength is life, weakness is death. You can't, you can't blame gravity for falling in love with English, it's by Abhay Somvanshi. इसी खूबसूरत अंदाज के साथ शुरुआत करते हैं आप लोगों का लेक्चर थर्ड में। क्या बताते हैं, कहां पर पहुंच रहे हैं, वही बातें आज शुरू करते हैं। देखिए वही बातें शुरू कर रहे हैं। क्या बताना है, हम बार बार बोल रहे हैं, कल भी क्लास में बोला था कि some important basic terms of English, जो भी इंग्लिश के बेसिक टर्म्स हैं हम उनकी बात करेंगे। इस क्लास में प्रयुक्त विभिन्न टर्म्स की जानकारी संक्षिप्त रूप में दी जा रही है। मतलब यह है कि बेसिक जानकारी आप लोगों को हम उपलब्ध करा रहे हैं। ध्यान रखना हम क्या कर रहे हैं, आप लोगों को बेसिक जानकारी उपलब्ध करा रहे हैं। कितने पॉइंट डिस्कस हो गए थे, 16 हो गए, 15 हो गए थे, लगभग लगभग 70 पॉइंट ऐसे हैं, 70 हो या 70 प्लस हो, लगभग इतने लगभग पॉइंट आप लोगों के जिसमें बेसिक आप लोगों को सारी जानकारी होनी चाहिए क्या होता है। आज हमने बात चर्चा करते हैं 15 पॉइंट के पीछे आग, आगे बढ़ते हैं वोवेल्स पर। अंग्रेजी भाषा में ए ई आई ओ यू को हम क्या कहते हैं, वोवेल्स अथवा स्वर कहते हैं। ठीक है, ए ई आई ओ यू कितने हो गए हैं, पांच हो गए। इनको हम क्या कहते हैं, स्वर कहते हैं। इनके अतिरिक्त कई व्यंजन भी स्वर की, देखना क्या बोल रहे हैं, स्वर की ध्वनि हेतु प्रयुक्त होते हैं। जिस तरीके से हम बोल देते कि इसके पहले ए एन यू के पहले अगर यूनिवर्सिटी आ गया है तो कहते थे हम यहाँ पर एन नहीं ए लगेगा। ये इसी के कारण बात होता है क्योंकि उसमें स्वर की ध्वनि प्रयुक्त नहीं होती, अगर होती तो लगा जाता है। साउंड हमारे पास कितने होते हैं, 44 होते हैं। उसमें से हमने बताया था कुछ आपके वोवल्स होते हैं, कुछ कॉन्सोनेंट्स होते हैं। वोवल्स आपके 24 होते हैं, कॉन्सोनेंट्स आपके 20 होते हैं। जो साउंड होते हैं, जैसे आप खुद अभी यहीं पर हम समझा रहे हैं, देखिए हिंदी में लिखा है हमने छोटी, ऐसे समझिए, और बड़ी, और यहाँ पर लिखा आता है हमारा छोटा ऊ, और ऐसे लिखते हैं बड़े ऊ, ऐसे लिखते हैं, ठीक है। अब ये देखिए, अगर हमें लिखना हुआ है, तुम्हारा लिखना हुआ है एक, तो हम ऐसे करके एक लिख देते हैं, लिख देते हैं, ऐसे लिख देते हैं एक है। अगर हमें हिंदी, अब इंग्लिश में अगर मान लीजिए इंग्लिश में लिखा है तुम्हारा नीरज, अगर नीरज लिखा है तो क्या करते हैं नीरज को हम एन इसी को डबल ही बना, मतलब इसी वर्ड को दो बार बना देते हैं। अगर हमें यहाँ पर लिखना है तो इसमें देखिए बड़े, अगर हमें लिखना है, लिखना है हमें यहाँ पर, अगर हमने लिखा है निशा लिखना है हमें, अब देखिए इसी वर्ड को हमने क्या कर दिया है, छोटी की मात्रा में लगा दिया। देखिए यहाँ पर वर्ड बदल जाते हैं, यहाँ पर उन्हीं वर्ड को ये साउंड आपके 44 थे, इन्हीं को मर्ज कर करके हमने कितने बना दिए हैं, 26 बना दिए थे, लेटर्स बना दिए। 26 क्या बना दिए थे, लेटर्स बना दिए थे। ध्यान रखना 26 लेटर्स बना, जिसे आपको ई हो गया है, जिसे ओ हो गया, जहां पर आप लोगों को डबल ओ की मात्रा लगानी हो, जहां पर डबल ओ लगाना हो वहां पर लगा सकते हैं, क्योंकि वर्ड तो एक ही है, इसे दो बार प्रयोग कर सकते हैं। हिंदी में ऐसा नहीं होता, उसे अलग अलग प्रयोग करना पड़ता है। ध्यान रखना जो बात बता रहे हैं। आगे पॉइंट पर आते हैं, आगे पॉइंट पर पॉइंट नंबर कितना आपका आ गया है, 17 पॉइंट आ गया है। 17 पॉइंट पर क्या है, 17 पॉइंट में देखिए 17 पॉइंट में लिखा है कॉन्सोनेंट्स। कॉन्सोनेंट मतलब क्या होता है, व्यंजन। कॉन्सोनेंट मतलब क्या होता है, ए ई आई ओ के अतिरिक्त, मतलब ये पांच के अतिरिक्त। पांच का मतलब होते कितने हैं, 26। अगर 26 में से 5 हटा दें तो कितने बचेंगे, 21। इसका मतलब 21 क्या होते हैं आपके, कॉन्सोनेंट्स होते हैं। अतिरिक्त शेष सभी अल्फाबेट्स, शेष सभी अल्फाबेट्स व्यंजन कॉन्सोनेंट्स कहलाते हैं। अंग्रेजी भाषा में ट्वेंटी एक्स ट्वेंटी वन व्यंजन एवं पांच प्रकार के क्या होते हैं, स्वर होते हैं। यहाँ पर देखिए एक वर्ड लिखा है अल्फाबेट्स। ये वर्ड्स बताइए मिसिंग पॉइंट है या नहीं है, अल्फाबेट होगा या अल्फाबेट्स होगा, क्या होगा, अल्फाबेट होगा। अल्फाबेट्स मतलब क्या हो जाएगा, लैंग्वेज। अल्फाबेट मतलब हो जाएगा अक्षर, जो भी तुम्हारे कितने हैं एक। अल्फाबेट मतलब वर्णमाला। इस वर्णमाला में हमारे अंग-, अंग्रेजी के वर्णमाला में पांच स्वर व इक्कीस व्यंजन होते हैं। मिस्टेक, मिस्टेक प्रिंटिंग हो जाएगी, हो गई होगी। आइए देखिए पॉइंट नंबर 18 पर पढ़ते हैं, क्या होता है प्रीफिक्स और सफिक्स। हिंदी में पढ़ा होगा उपसर्ग, हिंदी में पढ़ा होगा आप लोगों ने उपसर्ग पढ़ा होगा, उपसर्ग और प्रत्यय। देखिए हिंदी में पढ़ते हैं उपसर्ग और प्रत्यय, किसी वर्ड का अधूरा वर्ड उसमें उपसर्ग जोड़ के हम पूर्ण रूप से बना देते हैं, किसी को हम प्रत्यय बना देते हैं। यही बात यहाँ पर लिखी है। देखिए यहाँ पर समझना ये इंग्लिश है, हिंदी आप लोगों को ज़्यादा आसान लगती है हिंदी समझना, क्योंकि हिंदी हम बचपन से पढ़ते चले आए हैं, इसीलिए हमें हिंदी क्या लगती है, आसान लगती है। समझ गए इस बात को, इस बात को समझ। देखिए कहाँ पर हम पहुंच गए हैं कि प्रीफिक्स पर बात कर रहे हैं। प्रीफिक्स, प्रीफिक्स क्या होते हैं, देखिए खूब हिंदी में सही से लिखा है, इसकी PDF मिल चुकी है फर्स्ट लेक्चर की, इसकी भी मिल जाएगी। लिखा है मूल शब्द के साथ पहले जुड़े हुए कुछ अक्षर जैसे I am, जैसे ये हो गया I am हो गया आपका, I N हो गया है, यू एन हो गया है, ई एन हो गया है, डी I S हो गया है, ई एम इत्यादि क्या कहलाते हैं? प्रीफिक्स कहलाते हैं। प्रीफिक्स द्वारा बनाए गए शब्द का निर्माण किया है। प्रीफिक्स से हम क्या करते हैं? शब्द का निर्माण कर देते हैं। जैसे यहाँ पर एक ऐसे काट दिया, लिखा था पॉसिबल, अब हमने क्या कर दिया है? इम पॉसिबल, ये नया वर्ड बन गया। पॉसिबल से पहले हम लगा दिया I am impossible. यहाँ पर लिखा था प्योर, प्योर मतलब शुद्ध, हमने लिखा दिया इम प्योर। यहाँ पर लिखा है कंपोटेंट, अब जैसे लिखा है तो हमने क्या लगा दिया यहाँ पर है इन, देखिए ये लगा दिया है इन, इन क्या है आपका? प्रीफिक्स है। जैसे यहाँ पर लिखा था रूट, हमने लगा दिया इन रूट है। यहाँ पर लिखा था करेज, यहाँ पर लिखा दिया हमने इन करेज। यहाँ पर लिखा था लाइक, यहाँ पर लिख दिया हमने डिसलाइक। ये भी वर्ड्स हो गए थे, ये भी वर्ड्स हो, इनका अर्थ पूर्ण होता है, दोनों वर्ड्स मिलकर आपस में बनते हैं। जैसे हमने लिखा था यहाँ पर वार्क, यहाँ पर हमने ई एम लगा के इम वार्क। यहाँ पर लिखा था पावर, यहाँ पर हो गया इम पावर। यहाँ पर लिखा था फेम, यहाँ पर लिख दिया हमने डिफेम। देखना इंपॉर्टेंट है, स्क्रीनशॉट लेना चाहे स्क्रीनशॉट, बाकी PDF आप लोगों को प्रोवाइड होगी। सारी PDF ASEC ENGLISH channel पर मिलेंगी, जो आप लोगों को टेलीग्राम पर मिलेगा। सर्च करें ASEC ENGLISH channel Telegram पर, आप लोग उससे जुड़ें, वहीं पर आपको सारी PDF उपलब्ध होंगी। ध्यान रखना प्रीफिक्स, अगर प्रीफिक्स है तो सफिक्स के बारे में जाने जानकारी करेंगे। चलिए सफिक्स के बारे में जानकारी करेंगे। हमने बताया उपसर्ग और प्रत्यय होते हैं, वही इंग्लिश में प्रीफिक्स और सफिक्स होते हैं। मूल शब्द के बाद लगे हुए अक्षर जैसे ए जी ई एज, जैसे एज आगे लगा हुआ है आपका ईडी और लास्ट में लगा I S T, I N G, E M, I S H, E N, S H, I P इत्यादि सफिक्स कहलाते हैं। और भी होते हैं, अभी हम एग्जांपल के लिए समझ-, समझा रहे हैं। लास्ट में लगा हो ए जी ई, ये लास्ट में लगे हुए हैं, शब्द के बाद में लगे हुए हैं। और प्रीफिक्स प्री मतलब पहले से ही जो चीज फिक्स हो, सफिक्स सब फिक्स मतलब जो बाद में फिक्स हो, प्री मतलब जो पहले फिक्स हो, ठीक है। सफिक्स द्वारा, इसके द्वारा भी नए शब्द का निर्माण किया जाता है, इसके द्वारा भी नए शब्द का निर्माण किया जाता है। जैसे आपका लिखा था यहां पर लेक, यहां पर लिखा था लेक, हमने ए जी ई लेकेज हो गया। यहां पर लिखा था ब्रेक, यहां पर हमने जोड़ दिया ए जी ई, ब्रेकेज हो गया है। यहां पर लिखा था गिफ्ट, ईडी हमने जोड़ दिया, हो गया गिफ्टेड। यहां पर लिखा था आपका टैलेंट, अब खुद बताइए टैलेंट एक वर्ड है, हमने जोड़ दिया ईडी, टैलेंटेड हो गया है। यहां पर लिखा था राइट, यहां पर लिखा था राइट, यहां पर I S T और हमने जोड़ दिया। यहां पर लिखा था सोशल, I S T जोड़ दिया हमने, सोशलिस्ट हो गया। यहां पर लिखा था फ्रेंड, यहां पर हमने जोड़ दिया I S H I P जोड़ दिया, फ्रेंडशिप हो गया। यहां पर लिखा था हार्ड, यहां पर जोड़ दिया एस एच I P, इसका मतलब हो गया हार्डशिप। I S T का मतलब स्पेशलिस्ट होता है। किसी भी पर्सन, जो भी पर्सन होते हैं, जिनके भी पर्सन के साथ अगर लगा हो I S, I S T, वो किसका बोध करेगा? सबसे पहला पॉइंट है कि वो पर्सन का बोध करेगा। पहला पॉइंट तो ये आपका कि पर्सन का बोध करेगा, ध्यान रखना। अब पर्सन में भी वो किस पर्सन में होगा? स्पेशलिस्ट होगा। वो पर्सन अपने आप में स्पेशलिस्ट होगा। सोशलिस्ट मतलब हो जाए जो पर्सन जो अपने आप में स्पेशली, आपको हिंदी की जानकारी नहीं लेकिन इंग्लिश में सीखना समझना आपका बेहद आसान हो जाएगा। ध्यान रखना I S T का मतलब होगा पर्सन से, वो पर्सन अपने क्षेत्र में, अपने क्षेत्र में बहुत ज्यादा एक्सपर्ट होगा। ठीक है, आज देखिए नया वर्ड आप लोगों को लगा होगा, मिला है आज प्री मॉडिफायर। मॉडिफायर्स होते हैं, अब मॉडिफायर के हम लेक्चर लेंगे। मॉडिफायर का लेक्चर मिनिमम पांच घंटे का लेक्चर होगा या छह घंटे का होगा, तभी आप लोगों का मॉडिफायर खत्म हो पाएगा। देखिए लिखा है प्री मॉडिफायर, वह शब्द जो नाउन से पहले आता है, कहां आता है ध्यान रखना। देखिए ये वर्ड लिखा है, अंडरलाइन इसको करना है, नाउन, नाउन के क्या आता है पहले अंडरलाइन करना है, पहले आता है, उसकी अर्थ में क्या कर देता है, वृद्धि कर देता है, उसे हम क्या कहते हैं, प्री मॉडिफायर कहलाता है। क्या कर देता है, प्री मॉडिफायर कहलाता है। जैसे यहां पर देखिए, यहां पर हमने एग्जांपल भी दिया है, लिखा है ही मिसबिहेव्ड विद, मिसबिहेव्ड के साथ विद लगता है, एन इनवाइटेड फ्रेंड। ठीक है, यहां पर लिखा है दे स्कोल्ड द कर्स्ड हाउस। अब देखिए यहां पर ही क्या हो गया, सब्जेक्ट हो गया आपका, ये क्या हो गई, वर्ब हो गई, हो गई बार मिस बिहेव्ड, बिहेव्ड एन। अब देखिए इनवाइटेड, देखिए फ्रेंड क्या है यहां पर है, नाउन है, कुछ नहीं, मॉडिफायर्स भी एडजेक्टिव के ही रूप होते हैं, ये नाउन है, नाउन के पहले रखा हुआ दुनिया का वर्ड क्या होता है बच्चों, एडजेक्टिव होता है। ये बच्चे जो पढ़ चुके हैं क्लास में वो बताएंगे। अब देखिए एडजेक्टिव और नाउन थर्ड जो भी आपके सिंगुलर काउंटेबल नाउन होते हैं वो बगैर आर्टिकल या डिटर्मिनर के नहीं आते हैं, उनको अपना साथी डिटर्मिनर उपयुक्त लेना पड़ता है। क्या चाहिए, अब देखिए इनवाइटेड में ये ई आई ओ, यहां पर इनवाइटेड के साथ ए नहीं क्या लगेगा, एन लगेगा। इसका मतलब है कि उपरोक्त वाक्यों में इनवाइटेड, इनवाइटेड क्या, अब देखिए यहां पर फ्रेंड था, फ्रेंड क्या गया, इनवाइट किया गया, वो उसको मॉडिफाई कर रहा है। अरे जानते हो जिसे बाइक है, ऐसे समझ लो मॉडिफायर कुछ अलग नहीं है, पहले मॉडिफायर थे, मतलब ये बाइक थी आपके पास, किसी ने मॉडिफाई कराई है और उसने बाइक आपने उससे खरीद ली है। अब क्या करें, आप चाहते हैं इसे प्री मॉडिफाई करा दें, मतलब दोबारा और मॉडिफाई करा दें, मतलब भाई ये कि एक चीज है उसे हम और ज्यादा उसमें वृद्धि कर दें अच्छा करने के लिए। हाउस है, कैसा है, ब्यूटीफुल है, इसी एडजेक्टिव लिए होते हैं, लेकिन जनरली इन्हें हम एडजेक्टिव नहीं, अगर ऑप्शन में हो प्री मॉडिफायर तो हम प्री, प्री मॉडिफायर बोलेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, आशा करते हैं बहुत अच्छी बात है, समझ में आई होगी। आगे बढ़ते हैं, ये भी वर्ड आप लोगों को नया लग रहा होगा, लग रहा होगा, क्यों नहीं लगेगा नया वर्ड, क्योंकि सुना नहीं है। लिखा है देखिए स्लैंग, स्लैंग वर्ड लिखा हुआ, स्लैंग में लिखा है कि स्लैंग कंसिस्ट ऑफ, कंसिस्ट के साथ क्या लगता है, ऑफ लगता है, कंसिस्ट के साथ प्रीपोजिशन क्या लगता है, ऑफ लगता है। ये भी सीखते चलें, of words, expressions and meanings. देखिए एंड से दो इक्वल रैंक के वर्ड जुड़ते हैं। देखिए एक्सपीरियंस एंड मीनिंग्स, अगर यहां पर हम कर दें मीनिंग तो हो जाएगी एरर, अगर हम यहां कर दें एक्सप्रेशन तो भी हो जाएगा गलत। दोनों जगह हमें रखना है यस, या तो दोनों जगह से रिमूव करना है हमको yes. That are informal and are used by the people who know Each other very well and cute, familiar, familiar के साथ फिक्स प्रीपोजिशन विद लगता है, वन अनदर। जनरली हम इसका प्रयोग एक ही भाषा में समझ लिए, जनरली इनका प्रयोग हम एब्यूज मतलब जो लैंग्वेज एब्यूज मतलब क्या होता है, गाली गलौज, सामान्यतः इसका प्रयोग हम किसमें करते हैं, परिचित व्यक्तियों द्वारा प्रयुक्त अनौपचारिक विशेष शब्द, जो वही लोग तुमको जो परिचित होंगे, ये भी ध्यान रखना कि सिर्फ परिचित व्यक्तियों द्वारा आपको गाली जैसे शब्दों का प्रयोग करने के लिए हम स्लैंग वर्ड का इस्तेमाल करते हैं। इसको बार बार देखें, दो चार बार पढ़ें, ये आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग पॉइंट होगा, क्योंकि इसमें आप लोगों को क्या आता है, मजा आता है। ये बेहद इंपॉर्टेंट है। आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर, पॉइंट नंबर 22 पर, 22 पर देखिए क्या बात इसमें लिखा हुआ है। लिखा हुआ है टेंस। टेंस तो बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ा होगा, हम बता रहे हैं कि टेंस कितने होते हैं। टेंस का मतलब क्या होता है, टेंस कितने होते हैं, दो, तीन, चार, और ऑप्शन हम दे रहे हैं आठ और बारह और एक। देखिए लिखा है दो, तीन, चार, आठ, बारह, एक, और लिख सकते हैं हम यहाँ पर छत्तीस। इतने बताइए कितने टेंस होते हैं। यहाँ पर जनरली कोई बच्चा बोलेगा हमें इसका जवाब चाहिए कि टेंस कितने होते हैं, बताइए कितने टेंस होते हैं। दो होते हैं, चार होते हैं, अब पढ़े होंगे टेंस सर तीन होते हैं। कौन कौन से होते हैं, सिंपल, पास्ट और सॉरी प्रेजेंट, पास्ट और फ्यूचर, ठीक है। लेकिन हम कहेंगे ऐसा कहना बिल्कुल गलत है, ना तीन होते, ना चार होते, ना आठ होते, ना बारह होते, ना छत्तीस होते हैं। टेंस होते हैं दो या एक। इनमें से अब आते हैं कि दो होते हैं और एक। सर आप कहेंगे पिछले वाले लेक्चर में आपने बताया था कि टेंस दो होते हैं, होते हैं टेंस दो, लेकिन अगर हम ट्रेडिशनल की बात करें तो टेंस सिर्फ और सिर्फ एक होता है। हम कहेंगे सिर्फ और सिर्फ एक होता है, आपको सिखाने के लिए दो बता देंगे। टेंस जनरली एक होता है, वैसे टेंस को सीखने के लिए दो भाग होते हैं, तीन तो टेंस होते ही नहीं है। जब हम टेंस पढ़ाएँगे तब बताएँगे कि टेंस होता क्या है, टेंस क्या होता है। यहां पर देख लिए लिखा है tense is that form of a verb. Tense verb की वह फॉर्म होती है जो shows not only the time and action, जो सिर्फ क्या नहीं शो करते, टाइम को नहीं और एक्शन को शो नहीं करता है, but also the state of action और इवेंट। वो स्टेट मतलब अवस्था या अथवा एक्शन को दिखाता है और घटित घटनाओं को दिखाता है। टेंस वर्ब की वह फॉर्म होती है जो आपको क्या शो करता है, टाइम के बारे में बताता है और एक्शन बताता है कि ये एक्शन किस टाइम का है। टेंस आप लोगों को इसके बारे में जानकारी, इस पर देखिए पॉइंट बना लेना, इस पर टेंस पर बहुत कंफ्यूजन होती है, इस पर हम लेक्चर ले लेंगे। ये टेंस का ये समझ लिए आप लोगों के लिए टेंस आप अगर सही से पढ़ें तो ट्वेंटी घंटे का लेक्चर है, अब ये नहीं कि पांच मिनट में आइए टेंस सीखें, पांच मिनट टेंस सिखाने वाले हम नहीं है। जहां सीखना हो वहां सीख सकते हैं। कम से कम ट्वेंटी घंटे का लेक्चर है, आप लोगों को कंप्लीट टेंस सीख जाएंगे। इसमें से तीन से चार घंटे तो हमें बेसिक बताने में लगेंगे, टेंस आप लोगों को समझाने में लगेंगे। आप यही से रटे पड़े हुए तीन होते हैं, तीन होते हैं, अब तीन के प्रति ऐसे भाग करेंगे तो आप इसमें बारह भी ऑप्शन लगा सकते थे, फिर कहेंगे अच्छा एक के चार होते हैं, बारह भी हो सकते हैं, छत्तीस भी हो सकते हैं। अरे होते हैं, हम जब बताएंगे एक बात बताएंगे कि एक सेंटेंस को, एक सेंटेंस को चौबीस प्रकार से बनाते हैं हम, एक सेंटेंस को चौबीस प्रकार से भी बनाते हैं, ये भी बात बताएंगे, वहां पर गलती नहीं होगी। ध्यान रखना हम क्या प्रयोग करेंगे, कहां पर किस चीज का प्रयोग करके हम टेंस की बात करेंगे, तो हम सिर्फ और सिर्फ आप लोगों को टेंस बताएंगे, इसे बेहद आसान तरीके से समझाएंगे। तीन से चार घंटे इसी में समझाने लगे कि आप समझेंगे कि टेंस आखिर दो, तीन, चार, आठ, बारह, एक, छत्तीस में से दो भी नहीं होते हैं, होते क्या हैं, एक होते हैं। इस पर हम इसे प्रूफ करके बताएंगे। ऐसा नहीं है आप लोगों को बता दिया आप मान ले, नहीं, प्रूफ करेंगे। जब तक हम प्रूफ नहीं करेंगे तब तक आपको मानना नहीं। आगे टेंस का थोड़ा और विस्तृत जान, जानकारी लेते हैं। देखिए क्या लिखा है टेंस के बारे में, बेहद बढ़िया बात लिखी है। टेंस, देखिए टेंस का और कुछ लिखा है यहाँ पर, लिखा है कि sequence of tense. Sequence of tense मतलब टेंस का कालक्रम क्या होता है, वे नियम जो ये निर्धारित करते हैं कि किसी वाक्य में सबऑर्डिनेट क्लॉज की क्रिया, क्रिया मतलब वर्ब का टेंस क्या होगा, अर्थात यदि प्रिंसिपल क्लॉज में वर्ब का tense present, tense present, past या फ्यूचर है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज में कौन सा टेंस प्रयुक्त होना चाहिए जिससे वाक्य संरचना सही हो। इसका निर्धारण जिन सिद्धांतों नियमों के अंतर्गत किया जाता है उन्हें सीक्वेंस ऑफ टेंस में सम्मिलित किया गया है। देखिए इतनी कहानी लिखी है, अगर हमें यही कहानी बताना होता तो आप PDF से भी पढ़ लें, भाई भाई पढ़ सकते हैं ना, इतनी कहानी नहीं बनानी। सीक्वेंस ऑफ टेंस का मतलब है, अगर सीक्वेंस ऑफ टेंस का ये मतलब है, अगर आपका प्रिंसिपल क्लॉज होगा एक तरफ आपका सबऑर्डिनेट क्लॉज होगा, ठीक है, एक होगा पीसी एक होगा एससी, एक होगा पीसी एक तरफ, एक, एक तरफ होगा एससी। अगर सबऑर्डिनेट क्लॉज, अगर सबऑर्डिनेट क्लॉज आपका पास्ट में है, अगर सबऑर्डिनेट क्लॉज अगर आपका पास्ट में, इस तरीके से सीक्वेंस समझिए, अगर सबऑर्डिनेट क्लॉज आपका पास्ट में है, अगर सॉरी प्रिंसिपल क्लॉज अगर पास्ट में है आपका, प्रिंसिपल क्लॉज अगर आपका भी पास्ट में है और सबऑर्डिनेट क्लॉज हमेशा पास्ट में है, अगर प्रिंसिपल क्लॉज आपका पास्ट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज भी हमेशा किसमें रहेगा, पास्ट में रहेगा। ध्यान रखना, अगर प्रिंसिपल क्लॉज आपका पास्ट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज भी हमेशा किसमें रहेगा, पास्ट में रहेगा। सिर्फ सुने, जब हम इस पर बताएंगे सारी चीजें बताएंगे, क्लियर करें। अगर आपका प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट में है तो सबऑर्डिनेट क्लॉज प्रेजेंट और पास्ट दोनों में हो सकता है, दोनों में हो सकता है। ये डिपेंड करेगा सिचुएशन पर। ये किस पर डिपेंड करेगा, आपकी सिचुएशन पर डिपेंड करेगा कि किस सिचुएशन में हम इसको डील कर रहे हैं। ध्यान करना, जो बातें बोल रहे हैं इसको ध्यान रखना। ये होता है सीक्वेंस ऑफ टेंस। बाकी सब लिखा हुआ है, आप समझदार हैं, पढ़ सकते हैं। आगे आते हैं। वाह, ये तो आपके वो वर्ड आ गया है जो आपके दिल के करीब रहता है। नाउन नाउन नाउन। बा कहा जाता है एक बार 21 बार सुनने से या 21 बार बोलने से एक बार हमारे माइंड में बस जाता है। इसी तरीके से जैसा बोला जाता है कि कोई आदत है अगर 21 दिन तक, अगर इस 21 दिन तक कंटिन्यू से हम करते हैं तो वह आदत हमारे जीवन में बन जाती है और निकालना चाहें तो निकल जाती है। जो भी होता है ऐसे ही अगर कोई वर्ड है 21 बार पढ़ेंगे तो जीवन में बढ़ जाएगा। नाउन क्या होता है? नाउन यहां पर लिखा है, चलिए लिखते हैं, पढ़ते हैं क्या लिखा है। किसी व्यक्ति, वस्तु, स्थान, गुण, कार्य या अवस्था के नाम को हम क्या कहते हैं? नाउन अथवा संज्ञा कहा जाता है। Noun is a word is used name of a person, place or thing. रट्टा मारे बैठे हुए ये तो चीजें, ठीक है, ये सब भूल जाओ, सारी चीजें कोई बात नहीं आपको याद रखनी है, ठीक है, सारी चीजें भूल जाओ, कुछ नहीं आपको याद करना। हम क्या बता रहे हैं, नाउन क्या होता है? नाउन हम जितना बताएं अभी तक, दुनिया में जिसे भी आप देख सकते हैं, जिसे आप महसूस कर सकते हैं, जो भी चीज आप देख सकते हैं, जिसे आप महसूस कर सकते हैं, सारी की सारी चीजें क्या हैं? नाउन है। जैसे आपने देख लिया है गोल्ड, गोल्ड आप देख सकते हैं, नाउन। फीलिंग, किसी की फीलिंग आप क्या कर सकते हैं? महसूस कर सकते हैं, नाउन। लव क्या है? नाउन। हेट क्या है? नाउन। ये बात अभी नहीं कर रहे हैं कि एब्स्ट्रैक्ट नाउन है कि वो मटेरियल नाउन है कि क्या नाउन है, प्रॉपर नाउन है कि कॉमन नाउन है, इसकी बात हम नाउन क्लास में करेंगे। अभी हम बात कर रहे हैं जितनी भी पूरे दुनिया में, मतलब पूरे होल वर्ल्ड में, दुनिया की बात छोड़िए, पूरे ब्रह्मांड में जो भी आप देख सकते हैं, जिसे, जिसे आप सुन सकते हैं, जिसे आप टच कर सकते हैं, जिसे आप महसूस कर सकते हैं, वो सारी चीजें आपकी क्या है? नाउन, नाउन, नाउन है। फिर आपसे एक बार बोल रहे हैं आराम से, बिल्कुल धीरे से कॉपी में नोट डाउन, दुनिया में नहीं ब्रह्मांड में जितनी भी चीजें हैं, जितनी भी चीजें ब्रह्मांड में हैं, जिसे आप देख सकते हैं, जिसे आप सुन सकते हैं, जिसे आप महसूस कर सकते हैं, जिसे आप टच कर सकते हैं, मतलब छू सकते हैं, सारी की सारी चीजें दुनिया की वो क्या हैं? नाउन, नाउन, नाउन है। 10 लाख जो वर्ड्स हैं उनमें से लगभग लगभग आपके 7 से 8 lakh words noun, noun, noun हैं। यहां पर जो लिखा है कि एक वर्ड लिखा है थिंग, इसमें, इसमें कंफ्यूजन ना हो। देखिए हमने लिख दिया है थिंग, बहुत बहुत शब्द बहुत विस्तृत है। शब्द विस्तृत मतलब इसका विस्तार बहुत है, इसमें सभी चीजें का समावेश हो जाता है, इसमें सारी चीजों का क्या हो जाता है? समावेश हो जाता है। आशा करते हैं ये लेक्चर बहुत अच्छा लगा होगा, इसमें बहुत सारी चीजें आप लोगों ने सीखी होगी। नाउन की जो धज्जियां उड़ा देंगे जिस दिन नाउन पढ़ाएंगे। आज नाउन आप लोगों ने नए अंदाज में सीखा होगा कि पूरे ब्रह्मांड में जिसे हम देख सकते हैं, जिसे हम सुन सकते हैं, जिस चीज को हम महसूस कर सकते हैं, जिस चीज को हम छू सकते हैं, सारी की सारी चीजें दुनिया की क्या हैं? नाउन और नाउन और नाउन है। क्या है? नाउन है, नाउन और नाउन है। ध्यान रखना, जो भी बात बोल रहे हैं हम उसको आप लोगों को ध्यान से सुनना है। जब भी अंत करेंगे तब एक अच्छे से शायरी से अंत करेंगे। शुरुआत भी आप लोगों की अच्छे से शायरी से करेंगे, जिससे आपका लेक्चर सुनने में अच्छा समय व्यतीत हो। ज़्यादा लंबा लेक्चर लिखने का आशा नहीं है, लेकिन फिर भी क्या करें, चीज़ें समझाने में थोड़ा समय लगता है, हमें थोड़ा कॉन्सेप्ट समझाने में समय लगता है। अभी तो बेसिक चल रहा है, जिस दिन कॉन्सेप्ट पर उतरेंगे उस दिन इंग्लिश की धज्जियां आप उड़ा उड़ा दोगे आप लोग। कोई भी हो पेपर उठा के देखना, सॉल्व ना हो तो आप मुझसे कहना। कोई भी आप पेपर उठा के देखना, चाहे आप एनडीए का देखना, चाहे सीडीएस का देखना, चाहे एयरफोर्स देखना, चाहे नेवी देखना, अगर आपसे पेपर सॉल्व ना हो तो आप मुझसे कह सकते हैं। आइए देखते हैं आगे क्या है। आगे भाई एक लोग बात, आप लोगों की इतना सपोर्ट और चाहिए जितना हम आप लोगों के लिए कर रहे हैं, तो आपका भी इतना सपोर्ट बनता है कि वीडियो को लाइक जरूर किया करें, वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। आप व्हाट्सएप फेसबुक दिन भर चलाते हैं, बस एक मिनट का समय निकालकर व्हाट्सएप और फेसबुक पर एक जितने भी लोग देखते हैं, 30 से 40 लोग देखते हैं, सारे लोग शेयर कर दें। जिन लोगों ने भी अभी चैनल को Subscribe नहीं किया है वो सभी लोग चैनल को Subscribe कर ले, जिससे आगामी वीडियो उन लोगों को समय से मिल जाए। और घंटी को दबाना बिल्कुल ना जुमे, बेल आइकन जो होता है उसे हम घंटी कहते हैं, उसे दबाना ना भूलें। अगर वो दबा देंगे तभी आप लोगों को जो भी नोटिफिकेशन आएगा तुरंत प्रेजेंट होगा। Thank you for watching, thank you for watching भाई Abhay_Somvanshi। ध्यान रखना कि वीडियो को लाइक शेयर Subscribe करना चैनल को बिल्कुल ना भूलें। ये आप लोगों से हम आशा करते हैं कि आप लोग भी अपना पूर्ण रूप से ईमानदारी से काम करेंगे। देखिए एक बार अगर चाहें तो हम रिवाइज करवा दें लेक्चर, देखिए चाहें तो फास्टली देख लीजिए, रिवाइज भी करवा दें। ASEC Foundation Batch का लेक्चर आप लोगों का आज 3 है, जो रात को 8 बजे आना वाला है। हम कह रहे हैं बार बार इंग्लिश से डरना नहीं, इंग्लिश को करना है। अब वक्त बदलने का वक्त आ गया है। Subscribe करें मेरे यूट्यूब चैनल को, जो आप लोग अगर सपोर्ट करें, आप लोग सपोर्ट के कारण हम बहुत आगे तक जा सकते हैं। सब आप लोगों का ही सपोर्ट है। ASEC ENGLISH for latest video, जो भी इंग्लिश की वीडियोज आप लोगों के आनी है। Telegram Channel, कोई भी ऐसा पर्सन नहीं है जो Telegram Channel को ज्वाइन ना करे। सारे लोगों को Telegram Channel ज्वाइन करना है, वहीं पर जो भी अपडेट कंटेंट होगा सारी चीजें हम वहीं पर प्रोवाइड कराएंगे। बाकी Telegram Channel ज्वाइन करने के टेलीग्राम पर सर्च करें ASEC ENGLISH, जो यहाँ पर लिखा है ASEC ENGLISH, जो यहाँ पर लिखा है ASEC ENGLISH, वही सारी चीजें आएंगी। ध्यान रखना वही सारी चीजें क्या होंगी, आएंगी यहाँ पर है। ठीक है, समझ रहे होंगे आप लोग। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए लेक्चर में एक पॉइंट हमने बताया, कॉपी में लिख करना, नोट कर लें कि strength is life, weakness is death, you can't blame gravity for falling in love with English, it's by Abhay_Somvanshi। Some basic terms of English, इस क्लास में हम बेसिक टर्म्स की बात करेंगे। इस क्लास में प्रयुक्त विभिन्न टर्म्स की जानकारी संक्षिप्त रूप में दी जा रही है। वोवेल हमारे पास 5 होते हैं, संक्षिप्त में समझा दे रहे हैं। वोवेल के एक्स्ट्रा तो टोटल लेटर्स हमारे पास 26 होते हैं, बचे हैं 21, इसका मतलब 21 आप लोगों के क्या हो जाएंगे, कॉन्सोनेंट्स हो जाए, जिन्हें हम व्यंजन कहते हैं। प्रीफिक्स जो शब्द से पहले अक्षर जुड़ जाएं, शब्द का अर्थ बदल दें, उन्हें हम प्रीफिक्स कहते हैं। जैसे पॉसिबल का हमने कर दिया इम्पॉसिबल, प्योर का कर दिया हमने इम्प्योर, रूट को कर दिया इनरूट, करेज को कर दिया इनकरेज, ठीक है, लाइक को कर दिया हमने डिसलाइक। वही होता है सफिक्स। सफिक्स में मूल शब्द के बाद लगे हुए शब्द भी अर्थ बदल देते हैं। प्रीफिक्स में पहले लग जाते हैं, सफिक्स में बाद लग जाते हैं। जैसे हमने कर दिया है टैलेंट, हो गया टैलेंटेड। हमने लिखा था गिफ्ट, हो गया गिफ्टेड। हमने लिखा था फ्रेंड, हो गया फ्रेंडशिप। ठीक है, याद कर लेना। आशा करते हैं प्री मॉडिफायर वही होते हैं, ये भी एडजेक्टिव के तरह काम करते हैं, लेकिन इनका थोड़ा स्ट्रक्चर अलग हो जाता है। ये नाउन से पहले आते हैं और उसके नाउन के अर्थ में लगे हुए वर्ड का क्या कर देते हैं, वृद्धि कर देते हैं। ठीक है, स्लैंग पर अभी स्लैंग बता रहा था। हाँ, स्लैंग, स्लैंग वर्ड ऐसा वर्ड है जो जनरली एब्यूज लैंग्वेज में गाली गलौज जैसे शब्दों में प्रयोग किया जाता है। ठीक है, टेंस क्या होता है? टेंस वर्ब का बाय पार्ट होता है जो वर्ब में टाइम और एक्शन को डिनोट करता है, उसे हम, उससे हम टेंस की पहचान करते हैं। बात करते हैं कैसे पहचान करेंगे, हम जब आगे बताएंगे। सीक्वेंस ऑफ टेंस ऐसे समझ लीजिए, अगर आपका प्रिंसिपल क्लॉज प्रेजेंट में है तो सब ऑर्डिनेट क्लॉज प्रेजेंट और पास्ट दोनों में हो सकता है। अगर आपका प्रिंसिपल क्लॉज पास्ट में है तो फिक्स है कि सब ऑर्डिनेट क्लॉज आपका हमेशा पास्ट में रहेगा। ठीक है, नाउन आगे आते हैं। नाउन किसी व्यक्ति विशेष वस्तु गुण कार्य अवस्था के नाम को हम संज्ञा कहते हैं। Noun is a name word used as नाम ऑफ पर्सन, प्लेस, प्लेस और थिंग। समझ रहे होंगे चीजें, यहां पर समझ गए होंगे सारी चीजें कि नाउन। अब नाउन की व्याख्या पहले हमने बताई, बहुत बेहतरीन तरीके से बताई। जिस दुनिया में जितने भी वर्ड्स हैं जिसे हम देख सकते हैं, जिसे हम सुन सकते हैं, जिसे हम महसूस कर सकते हैं, जिसे हम टच कर सकते हैं, सारे वर्ड्स नाउन हैं। नाउन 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 है। ला-, आशा करते हैं कि वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, शेयर तो करना ही करना है आप लोगों को, कम से कम एक शेयर, चैनल को Subscribe करना ना भूलें। Thank you for watching, good night to all of you. आज का लेक्चर हम यहीं पर ओवर करते हैं, इसलिए रात आठ बजे क्लास आप लोगों को हम डेली प्रोवाइड कराते हैं। आज का लेक्चर यहीं पर ओवर करते हैं। आशा करते हैं सारे लोगों को अच्छे से सारी चीज़ें समझ में आई होंगी। बहुत बहुत आप सभी लोगों का धन्यवाद सपोर्ट करने के लिए। Thank you so much, good night to all of you. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीसा लेते रहिए। Thank you so much. लेकिन एक शायरी के साथ, जब, जब तुम हम सफर हो गए, रास्ते कितने मुख्तसर हो गए, मुख्तसर हो गए, एक तेरा दर क्या छूटा, दर से बदर हो गए। मतलब जब तुम हम सफर हो गए, रास्ते कितने मुख्तसर हो गए, एक तेरा दर क्या छूटा, हम दर से बदर हो गए। इसी के साथ आशा करते हैं लेक्चर बहुत आप लोगों को पसंद आएगा। आज की बात हम यहीं पर समाप्त करते हैं। मिलते हैं हर रोज इसी उत्साह और उमंग के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, जीसा लेना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much.